दोस्तों, स्वागत है मेरे fish farming यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का वीडियो जो है हम पहले ही बता देते हैं, यह ग्रोथ के संबंध में है। आप सारे लोगों का कुछ न कुछ कमेंट ज़रूर रहता है, कुछ न कुछ सवाल अवश्य रहता है मेरे प्रत्येक दिन के वीडियो में कि हमारी मछलियों का ग्रोथ प्रॉपर वे में जिस तरह आप चाहते हैं उस तरह नहीं हो पा रहा है। प्रत्येक सवाल लगभग इसी संबंध में रहता है, मछली के परिवार के संबंध में, ग्रोथ के संबंध में, अच्छे विकास के संबंध में। इसी सबको ध्यान में रखते हुए आज का मेरा यह टॉपिक है जो ग्रोथ के संबंध में ही है। दोस्तों, आशा करते हैं आपकी मछलियाँ बेहतर होंगी, अच्छे से आप देख रेख कर रहे होंगे। दोस्तों, तो इससे पहले कि वीडियो आरंभ किया जाए, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक करेंगे दोस्तों। तो चलिए हम तीन चार विषय पर बात करते हैं जिससे मछलियों का ग्रोथ प्रभावित होता है और आपको क्या सब करना चाहिए इसके लिए। तो चलिए नंबर एक पॉइंट में है कि आप देखते होंगे कि जिन भाइयों का, जिन मित्रों का तालाब एक एकड़ से बड़ा है, दस एकड़ के आसपास तक का, पाँच एकड़ दस एकड़ का जिनका तालाब है, उनके तालाब में बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ होता है। उन लोगों का शिकायत यह नहीं रहता है कि हमारे तालाब में आईएमसी का ग्रोथ कम हो रहा है। वे लोग अगर कम फीडिंग कराते भी हैं फिर भी उनका ग्रोथ हो जाता है। और तो एक तो पॉइंट हो गया कि तालाब बड़ा होना चाहिए। आईएमसी का अगर पालन करते हैं तो उसके लिए आपका कम से कम पाँच एकड़ का तालाब हो तो बहुत ही बढ़िया होता है। दस एकड़ पंद्रह एकड़ का तालाब है तब तो बात कहना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ होता है पाँच एकड़ से ऊपर वाले तालाब में। अब हम बात करते हैं कि सीड का साइज का सिलेक्शन आप किस तरह से करते हैं। मित्रों, आप लोगों को जो सीड का साइज का सिलेक्शन करना है वह बड़े ही सावधानीपूर्वक करना है, क्योंकि आपको पता होगा कि मछलियों का जो ग्रोथ होता है दो चरण में उसको बांटा जाता है। एक चरण है, पहला चरण है स्पॉन से लेकर के स्टंटेड सीड होने तक, और दूसरा चरण है स्टंटेड से लेकर के एक के जी साइज होने तक या दो के जी साइज होने तक, या जितना दिन आप छोड़ेंगे उतना अच्छा ग्रोथ मछलियों का होता है। तो हम यही कहना चाहते हैं कि आईएमसी का जहाँ तक बात है तो स्पॉन से लेकर के स्टंटेड सीड बनने में लगभग साल भर, दस महीने साल भर का टाइम लग जाता है, और उसके बाद छः से आठ महीने का टाइम लग जाता है। स्टंटेड से एक के जी साइज होने में भी लगभग छः महीने से आठ महीने का सही समय लग जाता है ग्रोथ होने में। हम लोग सही ढंग से अगर मछली पालन करते हैं, सही फीडिंग कराते हैं तब। और उसके बाद है दोस्तों कि हमको डेंसिटी क्या डालना चाहिए अपने तालाब में। मछलियों का जो डेंसिटी है वह भी प्रभावित करता है मछलियों के ग्रोथ को।
बहुत सारे लोग ऐसे ही कहते रहते हैं, बगैर पूछे हुए कमेंट में बताते रहते हैं कि मेरा हाफ एकड़ का तालाब है, हम उसमें पाँच हज़ार बीज डाल दिए हैं तो आठ हज़ार बीज डाल दिए हैं, स्पॉन डाल दिए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वही सब आप गलत कर लेते हैं, जिसका नतीजा होता है कि आपका शिकायत होता है, मछलियाँ ग्रोथ नहीं कर रही हैं। तो ये तीन चार बिंदुओं को अगर आप सही ढंग से करेंगे, मेंटेन कर लेंगे, जिस जिसमें एक चीज़ आपका वाटर पैरामीटर भी है, पानी की गुणवत्ता किस तरह का है आपके तालाब में, यह भी बहुत प्रभावित करता है आपकी मछलियों के ग्रोथ का। और वह तब ज़्यादा प्रभावित करता है जब तालाब छोटा होता है। जब ज़्यादा छोटा तालाब होता है तो उसमें पानी बहुत जल्दी गड़बड़ हो जाता है। पानी गड़बड़ होने का मुख्य वजह यही है कि डेंसिटी से कहीं ज़्यादा आप अपने तालाब में सीड स्टॉक कर देते हैं, यानी कम पानी में कम पानी रहता है, कम एरिया में पानी रहता है और उसमें सीड ज़्यादा स्टॉक कर देते हैं। तो एक तो वहाँ पर भोजन प्रॉपर मात्रा में नहीं मिल पाता है, दूसरा कि पानी जल्दी ख़राब हो जाता है, उसमें अमोनिया का प्रॉब्लम हो जाता है, पीएच का प्रॉब्लम हो जाता है, ऑक्सीजन का प्रॉब्लम हो जाता है। इन सारी चीज़ों के कारण ही मछलियों का ग्रोथ कम हो जाता है। और अगला कारण आता है कि भोजन में प्रोटीन की मात्रा हम क्या दे रहे हैं, किस तरह का भोजन दे रहे हैं, जो भोजन हम करा रहे हैं मछलियों को उसमें प्रोटीन की मात्रा सही ढंग का है कि नहीं है। ये सारी चीज़ें हैं जो मछलियों के ग्रोथ को रोक देती हैं, प्रभावित करती हैं दोस्तों। तो इन सारी चीज़ों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर सही समय पर सही ग्रोथ लेना है मछलियों का तो आपको जैसा कि हम बताएँ, आपके पास बड़ा तालाब है तब ज़्यादा टेंशन नहीं है दोस्तों, लेकिन प्रत्येक लोगों के पास तो बड़ा तालाब है नहीं। अब उस जिनके पास जितना बड़ा तालाब है वे उतने ही बड़े तालाब में कल्चर करना चाहते हैं, तो ठीक है करें, हम मना क्यों करेंगे। लेकिन उनको मछलियों का साइज जो सीड वो डालेंगे उस पर हम मेरे प्रत्येक वीडियो में हम जो भी इस तरह का वीडियो बनाते हैं उसमें अवश्य कहते हैं कि आप सीड स्टैंडर्ड ही डालें, और ख़ास करके उनके लिए जिनका तालाब छोटा रहता है उनको तो अवश्य ही चाहिए कि वह अपने तालाब में स्टैंडर्ड सीड ही डालें दोस्तों। और दूसरा ध्यान देने योग्य बात है कि डेंसिटी, अगर छोटा तालाब है जैसा कि हम पहले भी बता दिए, तो उनको एक एकड़ के हिसाब से हम बता रहे हैं कि पाँच हज़ार से एक पीस भी ज़्यादा नहीं डालें, कुछ कम हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। बहुत सारे लोग फिर हम दोहरा रहे हैं कि एक एकड़ का तालाब में बीस हज़ार बच्चे तक को स्टॉक कर देते हैं, तो यह सही नहीं है, इससे आपका ग्रोथ नहीं होगा। जितना भी भोजन आप करा लें, लेकिन जब तक डेंसिटी सही नहीं होगा मछलियों का ग्रोथ नहीं होने वाला है दोस्तों। और अब हम फीडिंग के बारे में बात करते हैं, तो प्रॉपर मात्रा में आप फीडिंग कराएंगे, समय समय पर भोजन देते रहेंगे। जैसे मनुष्यों को प्रत्येक दिन भोजन की आवश्यकता होती है, जानवरों को प्रत्येक दिन भोजन की आवश्यकता होती है, उस तरह से आपकी मछलियों को भी प्रत्येक दिन भोजन चाहिए ही चाहिए दोस्तों। मान लीजिए कि आप अपने दरवाजे पर गाय पालते हैं और उससे आप प्रत्येक दिन दूध लेते हैं, अगर आप एक दिन उसको भोजन नहीं करा पाते हैं, कहीं चले जाते हैं, कोई दूसरा आदमी भोजन नहीं दे पाता है, तो अगले दिन जब आप उसको उससे दूध लेना आप चाहते हैं तो दूध की मात्रा कितनी कम जाती है, वह जो लोग गाय का पालन कर रहे होंगे उनको पता होगा दोस्तों। यानी हम ये कहना चाहते हैं कि जिस तरह से मनुष्य को प्रत्येक दिन भोजन चाहिए, जानवरों को चाहिए, पेड़ पौधों को भी उसी तरह से चाहिए और आपकी मछलियों को भी भोजन प्रॉपर मात्रा में चाहिए, भूखा नहीं रहना चाहिए। प्लस पॉइंट एक ऐसा होता है कि जो भोजन आप कराते हैं, अगर एक दो दिन चार दिन आप नहीं भी कराते हैं तो आपके तालाब में अगर प्लैंकटन वगैरह का सही मात्रा में रहता है तो मछलियाँ भोजन कर लेती हैं दोस्तों।
तो इस तरह से आप साइज़ को ध्यान में रखेंगे, किस साइज़ का स्टॉक करें सीड, डेंसिटी सही डेंसिटी में आप स्टॉक करेंगे, भोजन प्रॉपर मात्रा में कराते जाएंगे तो ग्रोथ होगा, क्यों नहीं होगा, ऐसा नहीं है। आप अपने मार्केट में देखते ही हैं कि बड़े बड़े चार चार के जी, पाँच पाँच के जी का रोहू मछली, कतला मछली जब आप मार्केट विजिट करते होंगे, देखते होंगे तो बिकाता रहता है, तो आपकी मछलियाँ भी हो जाएंगी, काहे नहीं होंगी। लेकिन इसी तीन चार चीज़ों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा तो ग्रोथ नहीं रुकेगा दोस्तों। निराश होने की आवश्यकता नहीं है, सही ढंग से पालन करना है। तो यही जानकारी था आज का। धन्यवाद। अगर चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो अगर जानकारी यह पसंद आई होगी तो लाइक करेंगे दोस्तों। धन्यवाद।